दोस्तों, आज Armenia की तरफ से एक कदम ऐसा चल दिया गया है जिसकी वजह से भारत का सपना टूटने से भी बच जाएगा और हम तुर्की को अच्छे से सबक भी सिखा सकेंगे। तो जैसा कि आप सभी जानते ही हैं कि हाल ही में ही जी ट्वेंटी समिट के दौरान भारत की तरफ से India Middle East Europe corridor को बनाने का फैसला लिया गया था। इस कॉरिडोर के जरिए हम केवल 36 घंटे के अंदर अंदर ही अपने सामान को यूरोप तक पहुंचा सकते थे, लेकिन इजराइल और हमास की जंग की वजह से अब ये कॉरिडोर आधे में ही लटक चुका है। इसी बात का सॉल्यूशन निकालते हुए Armenia की तरफ से भारत को बोला गया है कि आप जो ये कॉरिडोर बनाने वाले थे, जो मुंबई से सऊदी अरब, सऊदी अरब से इजराइल और इजराइल से ग्रीस जाने वाला था और बाद में इसी कॉरिडोर की मदद से यूरोप के देशों में सामान को डिस्ट्रीब्यूट किया जाना था। और अब Armenia का कहना है कि हम फारस की खाड़ी को ब्लैक सी से जोड़ने में भारत की मदद करेंगे। साथ में Armenia का यह भी कहना है कि भारत के रिश्ते फिलहाल ईरान के साथ बहुत ही ज्यादा अच्छे हैं, आप अपने सामान को पहले ईरान भेजिए, उसके बाद ये सामान Armenia में आएगा, जिसके लिए हम आपको एक अलग से रास्ता बना कर देंगे। उसके बाद ये सामान जॉर्जिया जाएगा और जॉर्जिया से ये सामान डायरेक्ट ही ब्लैक सी में पहुंच जाएगा। और यदि एक बार हम ब्लैक सी में पहुंच जाते हैं तो उसके बाद सामने ही हमारा यूरोप आ जाता है, जिससे हम काफी आराम से सामान को एक्सपोर्ट कर सकेंगे। देखा जाए तो ये कॉरिडोर भारत को और भी ज्यादा छोटा पड़ने वाला है। Armenia की तरफ से भारत की ये मदद इसलिए की जा रही है ताकि भारत और Armenia के बीच रिश्ते और ज्यादा बेहतर हो सके। इस कॉरिडोर का हमको एक फायदा ये भी होगा कि इस कॉरिडोर की मदद से हम काफी आराम से चुपचाप तरीके से Armenia को हथियारों की सप्लाई भी कर सकेंगे, जिसकी खबर अजरबैजान को कानो कान नहीं होगी। साथ में आज Armenia की तरफ से भारत से भारी संख्या में और नए हथियारों को खरीदने का फैसला भी ले लिया गया है, जिसको लेकर Armenia की तरफ से आज ये फैसला लिया गया है कि हम जल्द से जल्द दिल्ली में अपना डिफेंस अटैचे तैनात करने वाले हैं। और इन डिफेंस अटैचे का Armenia को ये फायदा होगा कि ये डिफेंस अटैचे काफी आराम से भारत में बनने वाले नए नए हथियारों की जानकारी Armenia तक पहुंचा सकेंगे और फिर Armenia अपनी जरूरत के हिसाब से भारत से एडवांस से एडवांस हथियार खरीद सकेगा। और Armenia के डिफेंस अटैचे भारत में तैनात होने की वजह से Armenia काफी तेजी से भारत को हथियार की खरीद करने में सक्षम हो जाएगा। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि क्या हमको Armenia के इस ऑफर को एक्सेप्ट करना चाहिए, हाँ या फिर ना। इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video, have a good day.